दोस्तों उम्मीद करता हूं कि जो आपका पेपर आज रहा होगा सत्रह तारीख को, तो class 10 का जो आज पहला पेपर था सत्रह तारीख को, मैथ्स स्टैंडर्ड और बेसिक दोनों का था। तो उम्मीद करता हूँ जितने बच्चे मैथ्स वाले रहे होंगे वो सब बच्चे अच्छा पेपर करके आए होंगे, पेपर अच्छा गया होगा। और ज़रूर से कमेंट करके बताइए कि पेपर कैसा गया आपका, ठीक है। और बाकी class 12 के जो बच्चे थे उनका तो एक ही पेपर था आज, उनका जो किसी बच्चे का जिसका मैथ रहा होगा, जिसका साइंस रहा होगा, यानी जिसका फिजिक्स रहा होगा, केमिस्ट्री, जो भी सब्जेक्ट आपका रहा होगा class 12 वालों का, वो भी आज कंप्लीट हो गया होगा। तो ऐसे में दोस्तों अब बात होगी कि Result आपका कब आएगा, क्योंकि दोस्तों अब आपको Result का इंतज़ार होगा क्योंकि आपने exam दे दिया। अब देखिए जो Result है वो उम्मीद यही है कि August के सेकंड से थर्ड वीक यानी लास्ट वीक तक उम्मीद है आने की, ठीक है। तो उम्मीद यही है कि दोस्तों August मंथ में आपका जो Result है वो रिलीज़ हो सकता है, हालांकि अभी कोई कंफर्म नहीं है, लेकिन उम्मीद यही है कि जो आपका Result है वो August वीक में कभी भी आ सकता है ये, लेकिन इतना मान के चलिए सेकंड आफ्टर सेकंड वीक, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपका अच्छा गया होगा पेपर, ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा और आपका किस सब्जेक्ट में था compartment इसके बारे में ज़रूर से बताइएगा। और दोस्तों जो भी update आएगी मैं आपको ज़रूर से बताऊंगा। बाकी चैनल को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब ज़रूर से कर लो ताकि हर छोटी बड़ी update आपको टाइम टू टाइम देता रहूँ। अब दोस्तों आपको डरना नहीं है, हिम्मत नहीं हारना। बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं exam देने के बाद डरते हैं, तो देखो दोस्तों अब डरो नहीं, बिल्कुल भी डरो नहीं। अब आप अगर जो बच्चा 12 का exam दिया हो वो बच्चा आगे की तैयारी करे, और जो बच्चा 10 का exam दिया वो 11 की अब तैयारी स्टार्ट कर दे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ सारे बच्चे पास होंगे। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।